नमस्कार दोस्तों आज अपने पिछले लेक्षर से आगे का पार्ट कर रहे हैं कल अपने दो परते बना ली थी सुदर चालगों एक्स्टेसिनिक सेमिकंड़क्टर से पिटाइप और एन टाइप आज अपन उनके पिटाइप और एन टाइप बारे में थोड़ा सा डीटेल पढ़ेंगे तो चलो शुरू करते हैं कल अपने पढ़ा था कि दो परते, एसुदी, दो प्रकार के एसुदी, एक त्री संयोजी और पन संयोजी मिला कर कि अपने दो परते बना ली थी, एक पी परत और एक एन परत, तो आज अपन एक परत और एन परत को दोनों आपस में क्या कर देते हैं, जोड देते हैं, क्या क संख्यَक आयन होता है और इलोक्त्रों होता है वो क्या होता है अलब संख्यक आयन होता है अैंड के अन्दर इलोक्ट्रोन क्या होते हैं बहु संक्या का आयन होते हैं एन के अंदर क्या होते हैं इलोक्ट्रोन बहु संक्या का आयन होते हैं तथा होल क्या होते हैं तथा होल क्या होते हैं ये डोनर थे और ये क्या थे असेप्टर थे ये क्या थे असेप्टर थे अब अपने यहां तक तो बात कर ली थी अब जो यह है इसको बोलते हैं जो यह है उसको बोलते हैं जंक्सन क्या बोलते हैं जंक्सन का मतलब दो जो चीजों को जोड़ता है उसको बोलते हैं अपने ज जंक्सन हो गया जंक्सन हो गया क्या हो गया जंक्सन आप देखिए अपन बात करें तेगी जो सांदर्ता है वह अलग-अलग है सांदर्ता डिफरेंस ओफ कंसेंटेशन सांदर्ता का अंतर है जिससे क्या होता है यहां पर अलग-अलग कंसेंटेशन के यहां पर एक बन जाती ह एक लेयर बन जाती है क्या बन जाती है एक लेयर बन जाती है अवक्षय परत इसको क्या बोलते हैं लेयर एले वी आई लेयर डिप्लेशन लेयर इसको क्या बोलते हैं अपन डिप्लेशन लेयर डिप्लेशन लेयर अवक्षय परत क्या बन जाती है अवक्षय परत बन जाती है यहां पे क्या बन जाती है आवक्षप परत यह कि यह दोनों अलग-अलग पी-परत और एन-परत को, अपन दो तरीके से जोड सकते हैं, एक तो कि सांदर ताजी परिवर्चन क्या नहीं क्या बन जाती है एक लेयर बन जाती है अब यहां से इस लेयर में बहुत सारी क्यूशन पूंचे जाते हैं लेयर के बात करें मोटाई की बात करें कितनी मोटाई होती है लेयर की मोटाई होती है माइक्रो मीटर में किस में होती है लेटियर के अंदर अवक्षय परद्ष में क्या होता है तो इसके अंदर आयंत क्या होती है दोपिंग वह इसके प्रोपर्पोर्चनली होती है व्यतकरमानुपाती होती है इसके होती है अवक्षश परत tomorrow आई के अवक्षध मोटाई के मतलों घ् reflects जादा होगी तो परत क्या हो जाएगी मोटी होगी परत क्या होगी परत भी मोटी होगी द्हान रखना ये तीनों चीजें यहां से पूंची जाती मिया तो कि लेगी 12 ख़ ओम या फिर 10 की गाद माइनस चार सैंटीमेटर, इसको मेटर को किसी ने बदल दिया, सैंटीमेटर में, यहां क्या होते हैं, इसके अंदर आयंज होते हैं, डोपिंग और इसका परत की मोटाई में क्या संबंद होता है, जितनी ज्यादा डोपिंग होगी मोटाई उतनी ही कम होगी टेंपरेचर के साथ मोटाई बढ़ेगी अब अपन बात कर लेते हैं कि यह अपना बढ़ गया अब इसके बढ़ने के पास इधर जो लीड जोड़ी जाती है उसको बोलते हैं ऐनोड पी के तरब जो लीड जोड़ देखे थे अपने बात के लिए पी परत और एन परत को जोड़ लिया एलोई वी दिया ग्रोन वी दिया के तो और इनको जोड़ लिया और यह अपने पहले ही बात किया था इसके अंदर होल ज्यादा होंगे इसके अंदर क्या होंगे ज्यादा किसे इलक्ट्रोन से और अपन थोड़ा सा इसके आगे का पार्ट देख रहे थे आगे इसका मतलब अपने क्या पढ़ लेते हैं इसका आगे का क्या पढ़ लेते हैं इसके सिंबोल वगेरा और इनका थोड़ा सा ध्यन और कर लेते हैं इसका सिंबोल बनाएंगे इसका सिंबोल कैसा प्रतीक कैसा बनता है डायोड का प्रतीक कैसा बनता है अपने किसकी बात करें डायोड के प्रतीक की बात करेंगे यहां पर डायोड का प्रतीक देखो यह बताओ दोनों परतों को जोड़ करके प्रतीक ऐसा पाया जाता है ऐसा मिलता है डायोड का प्रतीक ऐसा मिलता है यह कैथोड हो गया यह इधर क्या हो गया एनोड हो गया और यह डिपलेशन लेयर को को प्रदश्यत करता है अब देखो ये। तीर का निशान की अपना बात को क्या होता है किस दिशा को करता है अपना बात करेंगे कि Di दूसरा कारे क्या होता है इसका दूसरा ये कारे होता है ये cutting What is cut in voltage बपाता है cutting voltage क्ट इन वुल्टेज को बताता है cutting voltage की बारे में बताथा य detached current को block करता है cutting को बताते तीर इधर and node होगा इधर equals clearer today होगा आपनने ये भात किन के लिए और जर्मीनियम के अपने बात करे हैं 0.3 volt होता है अब बात करें cutting voltage कड़्सका जिसे मतलब समझ लो कि इस voltage से कम पर इसे कम पर विदुधर धारा अपने को आउटपूट नहीं मिलेगा विदुधरा में नहीं मिलेगी आउट्पुट नहीं मिलेगा अपने को यह बात समझ में आ रही है विदु धारा में नहीं मिलेगी आउट्पुट नहीं मिलेगा यह कटिम वोल्टेज हो जाता है यह सिंबल हो जाता है जन्नली वाइवा की क्यूसन होते हैं कि यह बार क्या शो करता है यह धा तरफ यहां पहँआ ऑपनी पड़ा हिए तो इसको पहचाने के कैसे तो एक डायोड ऐसे गोल्गोल टाइप में होता है और भी कई पती बनाई जाती है क्या बनाई जाती है पट्टी सिल्वर पट्टी क्या होती है सिल्वर पट्टी सिल्वर मार्क होता है यहां पर सिल्वर मार्क होता है इसी से अपन पैचारेंगे यह क्या होता है कैथोड होता है अब अपन बात करें परिभासा की तो यह क्या होता है डायोड से एक एक इलोक्त्रोनिक युक्ति होते है इलक्त्रोनिक पी एंडंक्टर से बना हुटा है डायोड देखे परीवासा सुन दीजिए डायोड एक PN junction अर्द तालगों से बना हुआ डायोड एक PN junction इसको क्या बोले अपन डायोड क्या बोलेंगे यह डायोड D I O D डायोड यह क्या बन गया डायोड का निर्वान किसे बनता है अब डायोड के प्रेज़ दायोड एक PN junction अर्द चालकों से बनी युकती है जो क्या काम करती है देखो जो क्या काम करती है डायोड PN junction एक युकती है किसे बनी होती है सैमी कंड़क्टर से बनी होती है किसे बनी होती है यह सैमी कंड़क्टर से बनी होती है और जो क्या काम कर और जो प्ल्सेटिंग डि सी होता है प्योडियों बैसे बिल्कुल स्टेट होता और जो पॉल्सेटिंगडी इसे जा अपने दो परतों को जोड़ लिए एक डिप्लेशन लेयर बनेगे डिप्लेशन लेयर में से एक इंपोर्टेंट क्यों पूछा जाता है फिर पैचान की बात कर ली विदुधारा प्रवाइट क्यों होती है देखो विदुधारा प्रवाइट इसलिए होती है इसलिए होती है difference of the concentration के कारण बैती है, विदुधारा किसे के कारण कहती है? विदिर तो आज देखें ये open circuit या खुला होगा परीपत हो? किसमे open security, open circuit में या खुला परीपत में पड़ा हो? खुला परीपत में, या इसको कहते है सम्यावास्ता, किसे कहते हैं? पर सम्यवस्ता इसको क्या बता है सम्यवस्ता तो धारा कमाण टु ग्या होता जीरो तो ख्ला शुड़ा समय वस्ता में हो होगे उतने गंदर पी के कंस्ट्रेक्शन होंगे थैंक यू और दोस्तों मैं यह उम्मीद करेंगा लाइक कीजिए शेर कीजिए और सब्सक्राइक कीजिए धन्यवाद